Hello everyone, welcome back to A A online solution. मैं हूं अशफाक। तो आज मैं आपको संस्कृत का चैप्टर नंबर टू का इंपॉर्टेंट यहाँ पे क्वेश्चन लाया हूँ, ठीक है। इसमें टोटल 25 प्लस इंपॉर्टेंट objective question है। अगर इस objective question को आप पढ़ लेते हो तो मेरे ख्याल से एग्जाम में बहुत ही बेनिफिट करने वाला है। और जो भी यहाँ पे सवाल है सब यहाँ पे आपकी किताब से सवाल लिया गया, ठीक है। तो वन बाय वन क्वेश्चन को यहाँ पे देखते जाए और वीडियो को पूरा देखें, एक क्वेश्चन भी स्किप मत करें और सभी सवाल को हल करने की कोशिश करें। और एक बार जरूर पढ़ें, कम से कम एक बार पढ़ना बहुत जरूरी। एक बार भी आप अगर आप ऑब्जेक्टिव पढ़ लेते हो तो जाहिर सी बात पचास से साठ परसेंट आपके माइंड में कैप्चर हो जाता है क्वेश्चन का आंसर, ठीक है ना। तो चलिए स्टार्ट करते हैं, वीडियो को ज्यादा वेट नहीं करेंगे। सबसे पहला सवाल आपकी स्क्रीन के सामने, और ये आईडी है, इससे मुझे फॉलो कर सकते हो। सबसे पहला सवाल है, पटना का इतिहास कितना साल पुराना है, ठीक है ना। पटना का इतिहास कितना साल पुराना है? पच्चीस सौ वर्ष, बीस, दो हजार वर्ष, पंद्रह सौ वर्ष, एक हजार वर्ष। तो पटना का इतिहास जो है पच्चीस सौ वर्ष पुराना, ठीक है। ऑप्शन क्या होगा? ए होगा। पटना का इतिहास जो है पच्चीस सौ वर्ष पुराना है। अगला सवाल है, पटना में बहुत बार कौन आया, मतलब ज्यादा बार कौन आया? महावीर आए हैं या अकबर आए या दशरथ आए या भगवान बुद्ध आए। पटना में सबसे ज्यादा बार इनमें से कौन आए? तो भगवान बुद्ध यहाँ पे राइट आंसर होगा। भगवान बुद्ध जो है पटना में सबसे ज्यादा बार आए और पटना के बारे में बताएं भी, भविष्यवाणी भी कर दी और वो आज दिख रहा है, है ना, कि ये महानगर होगा, आग में जलेगा, पानी से बाढ़ से बह जाएगा, और ये सब देखने को मिल रहा था। भगवान बुद्ध ने भविष्यवाणी कर दिया था पहले ही। तो आंसर हमारा डी हो गया। अगला सवाल है, सरस्वती का कुलगिरी कौन सा नगर है? भागलपुर, नालंदा, patliputra या दरभंगा। सरस्वती का कुलगिरी कौन सा नगर है? तो आंसर होगा हमारा C, Pataliputra. Okay, Pataliputra is the right answer. अगला सवाल है, बुद्ध काल में patliputra नगर का क्या नाम था? बुद्ध काल में, है ना, बुद्ध काल में patliputra नगर का क्या नाम था? पाटिलग्राम, पुरुषपुर या कुसुमपुर या माधवपुर। तो बुद्ध काल में patliputra का क्या नाम था? पाटिलग्राम। क्या नाम था? पाटिलग्राम। उसका patliputra, उसका एक नाम भी अजीमाबाद, ये भी ये भी पटना का ही नाम है, अजीमाबाद। और अभी हम लोग क्या बोलते हैं? पटना बोलते हैं, है ना, अभी हम लोग पटना बोलते हैं। तो बुद्ध काल में patliputra का नाम क्या था? patliputra का नाम था पाटिलग्राम, ठीक है ना। अगला पढ़ते हैं, patliputra वैभवम पाठ में किस नगर का वर्णन है? आरा, patliputra, बोधगया, राजगिरी। तो patliputra वैभवम ये चैप्टर का नाम आपका, ठीक है ना, और इसमें किस नगर का वर्णन है? तो जाहिर सी बात patliputra के बारे में वर्णन किया गया है इस चैप्टर में। ऑप्शन नंबर बी इसका सही हो जाएगा। अगला है, राजशेखर की रचना कौन से? काव्य मीमांसा, कुटनीतम, मुद्राराक्षस, यात्रा संस्मरण। तो राजशेखर की रचना कौन से? बहुत ही इंपॉर्टेंट सवाल, ये vvi सवाल बनता है। तो राजशेखर की रचना कौन हो जाएगा? काव्य मीमांसा। ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा राइट आंसर, ठीक है ना। काव्य मीमांसा के लिखने वाले कौन है? Rajshekhar. Okay, option number A हो जाएगा सही आंसर। यूनान का राजदूत कौन था? ठीक है, तो यूनान का राजदूत एक आया था भारत, और भारत में आने के बाद भारत के इतिहास की, भारत के विशेषता के बारे में बहुत सारी किताबें लिखी उन्होंने। मेगास्थनीज आया था, ठीक है ना, यूनान, यूनान से राज, यूनान का राजदूत है जो कि चंद्रगुप्त मौर्य के समय में आया था, और इन्होंने एक किताब का नाम लिखा था। ये आपका होमवर्क रहेगा, ठीक है, आप होमवर्क बताओगे। मेगास्थनीज में ने भारत के बारे में एक किताब लिखा है और उस किताब का नाम बताना। चलो ये होमवर्क दूंगा, हालांकि लास्ट में बोलना चाहिए, लेकिन यहीं पे आगे सवाल तो यहीं बताते हैं, ठीक है ना। आपको आंसर बताना कमेंट बॉक्स में। ये होमवर्क रहा कि मेगास्थनीज ने भारत की विशेषता के बारे में बताया है, भारत के बारे में चर्चा किया है, वर्णन किया है, कौन सी किताब में, आपको बताना, ठीक है। यूनान के, के राजदूत है मेगास्थनीज। अगला सवाल है, कौमुदी महोत्सव किस ऋतु में मनाया जाता है? ठीक है ना, तो एक याद रखिए, कौमुदी महोत्सव किस ऋतु में मनाया जाता है? बसंत ऋतु में, वर्षा ऋतु में, या ग्रीष्म ऋतु में, या शरद ऋतु में? तो कौमुदी महोत्सव जो है वो शरद ऋतु में मनाया जाता है, मतलब जाड़ा में, है ना, शरद ऋतु में कौमुदी महोत्सव मनाया जाता है, ठीक है। ऑप्शन नंबर इसका डी हो जाएगा राइट आंसर। पटना नगर की पालिका देवी कौन है? शीतला देवी, काली देवी, पटन देवी या गौरी देवी? बहुत ही इस सवाल बहुत बार पूछा गया, भी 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 आई, बहुत इंपॉर्टेंट, क्योंकि सवाल बहुत बार पिछले बार भी आया था और हर बार मतलब आता है। तो आपको मतलब करना क्या ना, जो भी 25 से 30 सवाल एक लेसन में बनता है ऑब्जेक्टिव सवाल, पूरे को पढ़ लेना है, एक से दो बार पढ़ लेना है, बस ऑब्जेक्टिव ऐसे ही पढ़ना है, ठीक है, रटना नहीं है। ऑब्जेक्टिव को जितना रिवीजन करोगे उतना याद रहेगा, रटिएगा तो याद नहीं होगा, ठीक है, रिवीजन करना है और मैं आपको रिवीजन करवाता रहूंगा। पटना नगर की पालिका देवी कौन है? तो पटन देवी, ठीक है। पहले चैप्टर वाइज मैं आपको करवा दूंगा, उसके बाद आपको यहाँ पे टेस्ट के रूप में पूरा मिक्स इधर उधर करके भी सवाल दूंगा, ठीक है ना। patliputra नगर में क्या प्रसिद्ध है भाई? ताजमहल, गोलघर, राजमहल या जल मीनार? तो patliputra यानी कि जिसको हम लोग अभी क्या बोलते हैं, पटना। पटना अगर जाते होंगे या सुने भी होंगे, नहीं जाते होंगे तो सुने भी होंगे। और बिहार का कौन बंदा है जो पटना नहीं गया होगा, ऐसा तो हो ही नहीं सकता है। तो पटना नगर में क्या प्रसिद्ध है भाई? ताजमहल। ताजमहल तो आगरा में है, गोलघर, राजमहल, जल मीनार, तो क्या है? गोलघर है ना, गोलघर है पटना में। और गोलघर किस लिए बनाया गया था आपको पता है ना, गोलघर बनाया गया था अनाज को रखने के लिए, है ना, अनाज को रखने के लिए बनाया गया था। तो पटना में स्थित है गोलघर। ओके, ऑप्शन हमारा बी। अगला सवाल है, किस साहित्य ग्रंथ में patliputra के हजारों वर्षों पुराना पुराना नाम का वर्णन है? किस साहित्य ग्रंथ, ये साहित्य ग्रंथ है, ठीक है ना, इस कौन सा साहित्य ग्रंथ में patliputra के हजारों वर्षों पुरानों के पुराना, हजारों वर्षों पुराना नाम का वर्णन किया गया है? हिंदी साहित्य, संस्कृत साहित्य या मुद्रा राक्षस या कदम्बरी? तो हो जाएगा मुद्रा राक्षस, ठीक है। मुद्रा राक्षस में जो है हजारों वर्ष पुराना नाम का जो है जिक्र किया गया है, ठीक है, मुद्रा राक्षस में, ये साहित्य है। अगला है, पटना शब्द की उत्पत्ति किस शब्द से हुई? पाटल, पत्तन, पटल या इनमें से कोई नहीं। तो पटना शब्द की उत्पत्ति हुई थी पत्तन शब्द से, option number B. Okay, Patna शब्द की उत्पत्ति किस शब्द से हुई? पत्तन, ऑप्शन नंबर बी इसका बिल्कुल सही आंसर होगा। अगला पढ़ते हैं, गंगा नदी के ऊपर पटना में किस सेतु का निर्माण हुआ? ठीक है, एशिया का सबसे बड़ा पुल अभी माना जाता है, ठीक है, गंगा नदी के ऊपर। लेकिन इससे भी एक बड़ा पुल बन गया है, एक क्या सादिया, सादिया नाम का कुछ इस तरह से। तो पटना गंगा नदी के ऊपर पटना में किस सेतु का निर्माण हुआ है? तो वो है गांधी सेतु, है ना। गांधी सेतु जाते हैं पटना, और यहाँ पे गंगा नदी है, ठीक है ना, और इधर फिर आके मुजफ्फरपुर। तो मुजफ्फरपुर अगर जाना होता है तो पटना, आप पटना से क्रॉस करोगे, यानी कि ये पुल है, फिर आप जाओगे इधर, ठीक है। तो गंगा सेतु है, और ये इसको गंगा सेतु बोलते हैं, गांधी सेतु जो बोलिए है ना, सेतु, सेतु मतलब रास्ता होता है, तो गांधी सेतु के नाम से जाना जाता है, ठीक है। अगला सवाल है, गुरु गोविंद सिंह का जन्म किस स्थान पर हुआ था? गुरु गोविंद सिंह सिख के गुरु है, ठीक है, और ग्यारहवें गुरु है, वो भी सवाल आने वाला। गुरु गोविंद सिंह का जन्म कहाँ हुआ था? पटना में, पंजाब में, द्वारिका में, हरियाणा में। तो पटना में इसका जन्म, पटना साहिब है ना, पटना साहिब के नाम से जाना जाता है। ऑप्शन क्या हो जाएगा? ए हो जाएगा। गुरुद्वारा भी बोलते हैं उसको। पुरंदर का पर्याय क्या है? मतलब पर्यायवाची शब्द, पुरंदर का पर्यायवाची शब्द क्या है? इंद्र, शिव, महीधर या सरस्वती। पुरंदर का पर्याय क्या है? मतलब सेम है ना, पर्यायवाची मतलब समझे ना, एक ही नाम। तो हमारा आंसर क्या होगा? इंद्र। पुरंदर का पर्याय कौन है? इंद्र। ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। अगला है, नगर के समीप किसका बहुत सा उत्पादन होता था? फूल का, फल का, फूल का, अन्न का, सब्जी का। ये कौन सा नगर? ये patliputra के बारे में बात किया जा रहा है कि patliputra जो नगर था उसके समीप, उसके नजदीक जो है सबसे ज्यादा किसका उत्पादन होता था? तो फूल का उत्पादन ज्यादा होता था, ठीक है। ऑप्शन नंबर यहाँ पे क्या होगा? बी सही आंसर हो जाएगा। अगला है, किसके शासनकाल में patliputra का अधिक समृद्धि हुई है? चंद्रगुप्त मौर्य के काल में, अशोक के काल में, बुद्ध के काल में, मुगल वंश के काल में। किसके शासनकाल में patliputra का अधिक समृद्धि मतलब अधिक विकास हुआ है? patliputra का जो अधिक विकास हुआ है, बहुत ज्यादा विकास हुआ किसके समय में? तो चंद्रगुप्त मौर्य के समय में, ठीक है। चंद्रगुप्त मौर्य के समय में patliputra का विकास बहुत ही ज्यादा हुआ, बहुत अधिक विकास हुआ। ऑप्शन हमारा क्या होगा? ए हो जाएगा, ठीक है। अगला सवाल है, पटना के किस शहर, किस दिशा में, अब पटना किस दिशा में बह, गंग, पटना के किस दिशा में गंगा बहती है? अच्छा, तो पटना के किस दिशा में, तो पटना है तो पटना के किस दिशा में गंगा बहती है? उत्तर दिशा में, पश्चिम दिशा में, दक्षिण दिशा में या पूर्व दिशा में? तो पटना के उत्तरी दिशा में यानी है ना गंगा बहती है। इसको कभी कभी उत्तरी बिहार ही बोल सकता है, उत्तरी बिहार अगर बोल सकता है। गंगा नदी जो है बिहार की किस ओर है? तो ज्यादा उत्तरी बिहार, दक्षिणी बिहार, पश्चिमी बिहार ऐसे आ सकता है, ठीक है। तो उत्तरी बिहार बोल सकते हैं पटना के उत्तर दिशा में, ऑप्शन नंबर ए। सिख संप्रदाय के दसवें गुरु कौन है? सवाल आ गया, सिख संप्रदाय के दसवें गुरु कौन है? ये सिख धर्म में भी बोल सकता है। सिख धर्म के दसवें गुरु कौन है? गुरु गोविंद सिंह, गुरु अर्जुन देव, गुरु नानक, तेज बहादुर, है ना। तो सिख संप्रदाय के दसवें गुरु कौन होगा? गुरु गोविंद सिंह, जिसका जन्म हुआ था पटना साहिब में। ओके, ऑप्शन नंबर ए होगा, ठीक है, ऑप्शन क्या होगा? ए हो गया।
अगला सवाल पढ़ते हैं, किसने कहा था कि patliputra एक दिन महानगर बनेगा, है ना? तो ये इस चारों यहाँ पे जो नाम दिया हुआ, ऑप्शन दिया हुआ है, तो इन्होंने से बताना है एक तो कि किसने कहा था कि patliputra एक महानगर बनेगा भाई। लेकिन महानगर बनने के बाद भी एक, एक लाइन और बोला था, और वो लाइन आज भी सिद्ध हो रहा है कि पटना जो है आग और बाढ़ में, आग में जलेगा बाढ़ में बहेगा, इस टाइप का है ना सेंटेंस लिखा हुआ है। तो ये बुद्ध है ना, महात्मा बुद्ध ने बोला था ऐसा कि पटना जो patliputra का एक, एक दिन जो है बहुत बड़ा महानगर बनेगा, और रियल में वाकई में बहुत बड़ा महानगर है। और आज नहीं, बुद्ध ने कहा था उस टाइम के टाइम, ठीक है, और आज भी देखा जाता है। और यहाँ पे कितने लोग आके यहाँ पर राजा राजा महाराजा शासनकाल भी हुआ है। कौमुदी महोत्सव किसके शासनकाल में मनाया जाता था? कौमुदी महोत्सव जो है किसके शासनकाल में मनाया जाता था? मुगल वंश, अशोक, गुप्त वंश, मौर्य वंश, है ना, किसके शासनकाल में मनाया जाता था? तो गुप्त वंश के शासनकाल में मनाया जाता, ठीक है, गुप्त वंश के शासनकाल में कौमुदी महोत्सव जो है गुप्त वंश के शासनकाल में मनाया जाता था। अगला सवाल है, सिखों के पहले गुरु गुरु नानक देव का जन्म किस स्थान पे हुआ था? तो सिख, सिख धर्म का शुरुआत करने वाला कौन है? गुरु नानक, जो सिख का पहला गुरु माना जाता है। और उसका जन्म हुआ था नानकाना साहब, जो कि प, प, पड़ता है पाकिस्तान में, ठीक है, पाकिस्तान में। अब पाकिस्तान में एक जगह है तलवंडी, तलवंडी, और उसी, उसी के तलवंडी के अंदर पड़ता है एक जगह है नानकाना साहब, ठीक है। तो तलवंडी पाकिस्तान के अंदर है और तलवंडी के अंदर नानकाना साहब है। तो आपको दोनों तीनों से कोई कुछ भी पूछ सकता है ऑप्शन, है ना। तलवंडी में जो है गुरु नानक का जन्म होता है। अगला है, कुसुमपुर और पुरुषपुर का नया नाम क्या है? patliputra, रांची, चंपारण, तो ऑब्वियसली सी बात है यहाँ पे तो इतना होगा नहीं, तो हमारा क्या आंसर होगा? ऑप्शन ए patliputra, है ना। कुसुमपुर और पुरुषपुर का नया नाम है patliputra. अगला, कुट्टी कुट्टी नीमतम काव्य के कवि कौन है? राजशेखर, दामोदर गुप्त, विशाख दत्त या कालिदास, ठीक है। कुट्टी नीमतम, तो कुट्टी नीमतम काव्य के कवि कौन है? दामोदर गुप्त। ऑप्शन क्या होगा इसका? बी होगा, कुट्टी नीमतम, ठीक है ना। और राजशेखर दूसरा का था, है ना, जो भी पढ़े थे इससे पहले, तो ऑप्शन हमारा बी हो जाएगा। पटना कहाँ बसा हुआ है जी? तो पटना जो है गंगा नदी किनारे या समुद्र के किनारे या यमुना नदी किनारे या पर्वत के किनारे। तो पटना जो है वो गंगा नदी के किनारे बसा हुआ, ठीक है ना। पटना गंगा नदी के किनारे बसा हुआ है। ओके, अगला सवाल है, मुद्रा राक्षस की रचना किसने की? अशोक घोष, भारती, विशाख दत्त या माघ। तो मुद्रा राक्षस की रचना की थी विशाख दत्त ने, ठीक है ना। विशाख दत्त ने मुद्रा राक्षस की रचना का की रचना की थी। तो यहाँ पे 26 सवाल यहाँ पे इन हो गया। आपको होमवर्क क्या था? आपको होमवर्क याद है? चलिए मैं दिखाता हूँ फिर से आपको होमवर्क क्या था। तो आपको कैसा लगा ये पढ़ के, मजा आया? हाँ, मैं होमवर्क देने वाला हूँ, क्या था, वेट करें, ये था होमवर्क, एक मिनट।
होमवर्क हाँ ये था, मेगास्थनीज ने कौन सी किताब लिखी थी भारत के बारे में, जिसमें भारत की विशेषता के बारे में बताया गया, ठीक है ना, मेगास्थनीज ने लिखी थी। तो चलो उस किताब का नाम तुम लोग जल्दी से फटाफट कमेंट बॉक्स में कमेंट करो। ओके, मजा आया, नेक्स्ट टाइम फिर से नेक्स्ट लेसन आपको मिलने वाला है। ये लेसन नंबर 2 है, फिर 3 भी मिलेगा धीरे धीरे। ओके, वीडियो क्लास करते हैं, that's all, thank you everyone. Video को लाइक करना, पहली बार आए तो जल्दी से फटाफट चैनल को सब्सक्राइब करना, अपने दोस्तों को शेयर करना मत भूलना, ठीक है। इस तरह से बने रहना और अपना प्यार बरसाते रहना, और मेरा जितना सारा मेरा अंदर में नॉलेज है आपको मैं प्रोवाइड करता रहूंगा, देता रहूंगा, निछावर करता रहूंगा, ठीक है। That's all, thank you everyone, bye, जय हिंद।